यूट्यूब ने हमें क्या क्या नहीं दिया, नाम दिया, पैसा दिया, फेम दी, बहुत कुछ दिया, ठीक है। और समय समय पर हमको ढेर सारे अवार्ड भी दिए। एक लाख सब्सक्राइबर कंप्लीट हुए, सिल्वर प्ले बटन भेजा। दस लाख हुए, गोल्ड प्ले बटन भेजा। और दस मिलियन हुए तो डायमंड प्ले बटन भेजा, ठीक है। तो ये तो हो गई, जब सक्सेस हो जाते हो तब यूट्यूब भेजता है। मेरे पास भी काफ़ी सारे प्ले बटन्स हैं और भी चैनल्स की भी मिल चुके हैं। गोल्ड फिलहाल मुझे एक ही मिला है Raksha ki Rasoi में, ठीक है। अब तैयारी मेरी है डायमंड प्ले बटन की, बस उसको और देख लूँ, सारे सपने पूरे हो जाएंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि जब आपके 500 सब्सक्राइबर पूरे होते हैं तब भी यूट्यूब बहुत कुछ देता है, ठीक है। भले ही वो डायरेक्टली नहीं देता है, कोई अवार्ड नहीं देता है कि आपके घर पे अवार्ड भेजा है, लेकिन वो इनडायरेक्टली काफ़ी कुछ देता है, जिससे आपको अपनी चैनल की ग्रो करने में हेल्प मिलती है। साथ ही साथ एक चैनल की जो इमेज होती है या आपको थोड़ा सा वैल्यू समझ में आती है कि हाँ चैनल हमारी इस लायक हो गई है। तो चलिए आज की वीडियो में मैं यही कवर करूंगी कि 500 सब्सक्राइबर होने के बाद यूट्यूब क्या-क्या देता है और उसके क्या-क्या बेनिफिट होते हैं। बहुत अच्छा वीडियो है क्योंकि जो नए यूट्यूबर्स होते हैं ना, उनको इन चीज़ों की जानकारी नहीं होती है कि क्या मिलता है हमें, क्या नहीं मिलता और उसकी क्या बेनिफिट्स हैं। तो आज मैं बेनिफिट्स भी बताऊंगी आपको और बहुत अच्छा वीडियो है, जरूर वॉच करिएगा। अगर आपके 500 से 1000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं तो वीडियो जरूर वॉच करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो फ्रेंड्स 500 सब्सक्राइबर होने पर जो पहला फ़ायदा है जो यूट्यूब हमें देता है वो ये है कि हम अपनी चैनल का कस्टम यूआरएल बना सकते हैं। अब बहुत से लोग जो नए होंगे वो कस्टम यूआरएल जानते ही नहीं होंगे, तो सबसे पहले हम कस्टम यूआरएल समझ लेते हैं। किसी ने आपसे आपकी चैनल की लिंक मांगी तो आप क्या करते हो, सीधे सीधे अपनी चैनल निकालते हो और उसकी लिंक को कॉपी करके किसी को भी सेंड कर देते हो, ठीक है। कभी-कभी हमें यूट्यूब को भी ज़रूरत पड़ जाती है, जब हम मेल लिखते हैं तो अपने चैनल की लिंक देनी पड़ती है, ठीक है। तो जब भी आप उस लिंक को शेयर करते हो तो ऑटोमेटिकली आप देख सकते हो कितनी बड़ी लिंक जनरेट हो जाती है। तो आप देख सकते हैं मैंने लिंक को कॉपी करके पेस्ट किया तो आप इतनी बड़ी लिंक हो गई कि आप इसको याद नहीं कर सकते, आपको यूट्यूब से कॉपी ही करना पड़ेगा। तो इसके लिए 500 सब्सक्राइबर होने के बाद यूट्यूब हमें ये फैसिलिटीज़ दे देता है कि आप अपनी खुद की कस्टम यूआरएल लिंक बना सकते हो, यानी कि इस लिंक को आप कहीं पर भी टाइप करोगे, व्हाट्सअप पर या कहीं और पर भी क्लिक करेंगे तो तुरंत ही आपकी चैनल ओपन हो जाएगी। तो अभी मैंने नॉर्मल लिंक पर क्लिक किया, देख सकते हो मेरी raksha ki Rasoi channel ओपन हो गई है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि कस्टम यूआरएल कैसे बनाते हैं। कस्टम यूआरएल बनाने के लिए आपको अपनी चैनल को क्रोम ब्राउज़र में ओपन कर लेना है या फिर लैपटॉप या डेस्कटॉप पर खोल लेना है। अब आप ऊपर दिए गए थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे नीचे से दूसरा ऑप्शन आपको मिलेगा कस्टमाइज, लिखा भी है ना, तो आपको कस्टमाइज पर क्लिक करना है। और जैसे ही आप कस्टमाइज पर क्लिक करेंगे तो ऊपर आपको तीन ऑप्शन दिख रहे होंगे।
लेआउट, ब्रांडिंग और बेसिक इन्फो। तो आपको बेसिक इन्फो पर जाना है और नीचे लिखा है कस्टम यूआरएल और उसी के नीचे लिखा है get a custom URL blue colour की लाइन पर, वो तो वहाँ पर आपको क्लिक करना है और जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ही आपका कस्टम यूआरएल ले लेगा, जो कि बहुत ही छोटा है, जिसमें लिखा हुआ है YouTube dot com slash C slash Raksha ki Rasoi, ठीक है। तो ये आपका कस्टम यूआरएल हो गया। जो स्टार्टिंग में लिखा है ना एच टी टी पी पी करके, ये सब कुछ नहीं है, केवल इतना। और यहाँ पर आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, वो मतलब आपको बोल रहा है कि आप रक्षा की रसोई के अलावा यहाँ पर कोई नंबर देना चाहते हैं वन टू थ्री ऐसा कुछ करके, तो वो भी दे सकते हैं। तो ये मेरा पहले से ही सेट था रक्षा की रसोई करके, तो अब मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा चेंज करके दिखाती हूँ। मैं यहाँ पर वन लिख देती हूँ। तो यहाँ से आपको कोई दूसरा नाम या कुछ और नाम भी रखना है तो वो भी आप रख सकते हो। तो बेसिकली हम वही नाम रखते हैं जो हमारी चैनल का नाम होता है, और यहाँ से हम सेव कर देंगे। तो हमारा कस्टम यूआरएल बन गया है। तो अब मैं आपको व्हाट्सएप पर ही टाइप करके दिखाती हूँ कि वहाँ से हमारी चैनल लॉगिन होती है या नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं व्हाट्सएप पर टाइप कर रही हूँ YouTube dot com slash C slash C Raksha ki Rasoi, और मैंने आखिरी में वन और लिख दिया था ना, तो वन भी लिख देती हूँ, ठीक है। तो अब हम इसको टाइप कर देंगे और सेंड कर देंगे। अब मैं इस पर क्लिक करूँगी तो आप देख सकते हो सीधे ही मेरी रक्षा की रसोई चैनल ओपन हो गई। तो देखा आपकी चैनल की लिंक कितनी आसान हो गई, जिसको आप मौखिक याद कर सकते हो। कोई पूछे तो सीधे सीधे आप टाइप करके या बोल के भी बता सकते हो। तो ये होता है कस्टम। तो इसे आप 500 subscriber होने के बाद जनरेट कर सकते हैं। तो ये तो हो गया पहला बेनिफिट। आप देखते हैं दूसरा हमें क्या मिलता है। तो आइए अब जानते हैं कि दूसरा ऐसा क्या चीज़ है जो हमें 500 subscriber के बाद मिलती है और उससे हमें क्या फ़ायदे होते हैं। तो उसके लिए हम चलेंगे अपने यूट्यूब ऐप पर, और जैसे ही हम यूट्यूब ऐप पर जाएंगे तो हम जाएंगे अपनी चैनल पर, तो योर चैनल, और यहाँ पर आपको देख सकते हो ढेर सारे ऑप्शन मिलते हैं, होम पेज, वीडियोस, यहाँ से आपकी सारी प्लेलिस्ट आ जाएंगी। और जो हमारा दूसरा बेनिफिट है वो है कम्युनिटी। 500 subscriber होने के बाद आपको यूट्यूब कम्युनिटी टैब दे देता है। तो कम्युनिटी टैब का फ़ायदा क्या होता है, आप इससे अपने व्यूज़ ज़्यादा ला सकते हो। जैसे आपने कोई पुरानी कोई वीडियो शेयर की थी दो चार दिन पहले, तो उसको आप कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, तो फिर से उसमें व्यूज़ आना स्टार्ट हो जाएंगे। उसको कह सकते हो कि आप अपने वीडियो को बूस्ट करा रहे हो, ठीक है। तो कुछ व्यूज़ फिर से आ जाते हैं, वो वीडियो फिर से थोड़ा सा एक्टिव हो जाती है। तो आप देख सकते हो मैं कितने सारे वीडियोज़ अपने यहाँ पर शेयर करती रहती हूँ, ताकि लोग दोबारा इसको देखें, जिन लोगों ने नहीं देख पाया वो भी यहाँ से देखें।
और मेरी रक्षा की रसोई ब्लॉग है ना, उसकी वीडियो भी मैं यहाँ पर शेयर कर
हूँ, ठीक है। तो आपकी दूसरी कोई चैनल है तो उसको भी आप अपनी इस चैनल में प्रमोट कर सकते हैं, या अदर किसी ने बोला है, कुछ लोग पैसे लेकर के भी प्रमोशन करते हैं इस तरह से, तो वो भी आप कर सकते हो। तो यहाँ से भी आप चाहे तो बूस्ट कर सकते हो अपनी वीडियो को। तो दूसरा हमें ये बेनिफिट मिल जाता है कि हमें कम्युनिटी टैब मिल जाती है। अब तो फ्रेंड्स जो हमें तीसरा फ़ायदा होता है वो 500 subscriber, क्या अगर आप पहले तो 500 था टारगेट, बट यूट्यूब ने रिसेंटली अभी ऐसा कर दिया है कि जो भी चैनल बनाएगा तुरंत ही उसको ये बेनिफिट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वो होता है किसी बड़े यूट्यूबर को मेंशन करना, ठीक है। जैसे मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पर जो स्टॉक पे मैं गई थी ना, तो मैंने आ, अपना मेरा इंटरव्यू आया था, अभी दिखाती हूँ आपको। ये है जो स्टॉक पे raksha ki Rasoi का इंटरव्यू। तो यहाँ पर इनके वीडियोस को मैं खोल के आपको दिखाती हूँ। ये देखिए,
जब हो।
यहाँ पर देखिए इन्होंने मुझे मेंशन कर दिया है, ठीक है। तो इससे होता क्या है कि उनका वीडियोस तो जाएगा ही जाएगा, यहाँ पर कोई क्लिक करेगा, जैसे उन्होंने लिखा है एट द रेट raksha ki Rasoi, जब भी आप टाइटल डालो तो एट द रेट लिख के उस चैनल का नाम लिख सकते हो जिसको भी आप मेंशन करना चाहते हो, तो वो बंदा उस पर क्लिक करेगा तो डायरेक्ट ही मेरी चैनल पर पहुंच जाएगा। तो इससे क्या फ़ायदा होता है, दो फ़ायदे होते हैं। एक तो जिसको आप मेंशन करोगे उसके भी subscriber बढ़ते हैं, दूसरा आपने जैसे raksha ki Rasoi को मेंशन कर दिया, अब मेरे subscriber या अदर लोगों ने raksha ki Rasoi सर्च किया या raksha ki Rasoi recipe सर्च की, तो आपने मुझे मेंशन किया था ना, तो वो कहीं ना कहीं आपका video भी उनको नज़र आ जाएगा। क्यों? क्योंकि आपने raksha ki Rasoi को मेंशन किया था। जैसे फेसबुक पर टैग करते हैं ना, तो दोनों लोगों को दिख जाता है, ऐसे ही मेंशन कर सकते हो आप, बड़े-बड़े यूट्यूबर्स को मेंशन कर सकते हो। जैसे आपने किसी के लिए कुछ बोला या आप किसी को कुछ बताना चाहते हो तो इस तरह से मेंशन कर दोगे। और आप जब किसी को मेंशन करोगे ना तो उसको पता भी चल जाता है कि आपने उसको मेंशन किया। कैसे बताती हूँ आप लोगों में से, यहाँ पर ये देखिए एक इंटरव्यू और हुआ था मेरा जनता के राज में, तो इन्होंने भी मुझको मेंशन किया था, ये देखिए raksha ki Rasoi करके, ठीक है। तो कैसे पता चलता है कि किसी ने हमें मेंशन किया या नहीं, तो इसके लिए ये जो नोटिफिकेशन का टैब है ना, हम इस पर जाएंगे और यहाँ पर मेंशन का ऑप्शन आ रहा है, तो हम मेंशन पर जाएंगे तो आप देख सकते हो कितने लोग मुझे मेंशन करते हैं। ये देखिए, देख सकते हैं ना, सारे लोगों ने, किसी ने मुझे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, किसी ने मुझे टाइटल में कर दिया, तो इस तरह से कितने सारे लोग बड़े-बड़े यूट्यूबर्स को मेंशन कर देते हैं, तो उनके भी व्यूज़ आ जाते हैं इसीलिए। तो ये तीन चीज़ें हो गई जो हमें यूट्यूब 500 subscriber के बाद दे देता है। और उसके बाद एक चीज़ हमें और मिल जाती है।
तो देखा फ्रेंड्स आपने 500 subscriber होने के बाद हमें कितनी अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं। अगर आप इनका बेनिफिट उठा पाएँ तो बहुत अच्छी हैं, इनसे व्यूज़ इंक्रीज़ होता है। तो आप भी अपने व्यूज़ को इस तरह से बढ़ा सकते हैं। video अच्छा लगे तो लाइक करें।